अयोध्या धाम में प्रभु राम का मंदिर बन रहा, बन गया और 22 तारीख को उसमें प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। तो उत्तर प्रदेश के उन विधायकों का हक बनता है कि उस प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में उनको बुलाया जाए और उसमें सम्मिलित होने का सौभाग्य प्रदान किया जाए। उनको निमंत्रण देने का कोई तो फोरम होगा। उनको निमंत्रण किसके हाथ से भिजवाया गया, कहाँ भिजवाया गया?
राम श्री राम श्री राम श्री राम, मैं तो राम ही राम पुकारूं, राम नहीं मोरी सुध लीनो, मैं कब से राह निहारूं। और समाजवादी पार्टी में इन दिनों कुछ यही माहौल है। समाजवादी पार्टी के कई ऐसे नेता हैं, खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव हैं जो अयोध्या राम मंदिर दर्शन करने के लिए जाना चाहते हैं, लेकिन वहां से निमंत्रण को लेकर जो पशुपेश की स्थिति है वो बनी हुई है। लेकिन हमारे साथ अभी बातचीत करने के लिए मौजूद हैं समाजवादी पार्टी के गौरीगंज से लगातार विधायक राकेश प्रताप सिंह जी। कल आपने विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना को एक पत्र लिखा है और आपने कहा है कि विधायकों को भी ले चला जाए और जो विपक्ष के विधायक हैं उनको खास तौर पर, क्या उद्देश्य है पत्र लिखने का?
मैंने उन सभी विधायकों के लिए माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी से मांग किया है जो सनातनी हैं, जो हिंदू धर्म को मानते हैं और भगवान राम में आस्था और विश्वास रखते हैं। उत्तर प्रदेश में अयोध्या, पवित्र अयोध्या धाम आता है। उत्तर प्रदेश अयोध्या धाम में प्रभु राम का जन्म हुआ। आज माननीय उच्चतम न्यायालय के आदेश के क्रम में अयोध्या धाम में प्रभु राम का मंदिर बन रहा, बन गया और 22 तारीख को उसमें प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। तो उत्तर प्रदेश के उन विधायकों का हक बनता है कि उस प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में उनको बुलाया जाए और उसमें सम्मिलित होने का सौभाग्य प्रदान किया जाए। हमारे संरक्षक हैं माननीय विधानसभा अध्यक्ष जी, तो मैंने उनसे ये मांग की है कि इसकी व्यवस्था करवाएं।
राष्ट्रीय अध्यक्ष समाजवादी पार्टी के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव जी, उन्होंने कहा है कि हमें निमंत्रण नहीं मिला। बीएचपी के आलोक कुमार का यह दावा है कि निमंत्रण दिया गया है। ये स्थिति क्या है? क्या समाजवादी पार्टी बैकफुट पर है या समाजवादी पार्टी फ्रंट फुट पर है? कहाँ पे है आप लोग, क्या चाहते हैं? क्यों ये जो कंफ्यूजन की स्थिति वो क्रिएट हो रही?
समाजवादी पार्टी का कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर है। समाजवादी पार्टी सभी धर्मों का सम्मान करती है और सबको साथ लेने का काम, साथ चलने का काम करती है लेके। रही बात कार्यकारी अध्यक्ष विहिप का जो निमंत्रण देने का जो दावा है, मैं उनसे जानना चाहता हूं कि कल साढ़े ग्यारह बजे एक चैनल के डिबेट पर वो थे, प्रतिष्ठित चैनल के डिबेट पर थे, और उन्होंने बयान दिया, मैंने जो अपने कान से सुना आंखों से देखा, कि राष्ट्रीय दल के सभी राष्ट्रीय अध्यक्ष को मैंने निमंत्रण पत्र भिजवाया है। तो मेरा क्षेत्रीय दल है, वहीं एक कंट्राडिक्शन हो जाता है, दो भाषी बयान हो जाता है। दूसरी बात, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं माननीय श्री अखिलेश यादव जी, समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं श्री अखिलेश यादव जी, उत्तर प्रदेश जैसे बड़े राज्य के नेता विरोधी दल हैं श्री अखिलेश यादव जी। उनको निमंत्रण देने का कोई तो फोरम होगा। उनको निमंत्रण किसके हाथ से भिजवाया गया, कहाँ भिजवाया गया, उनको कहाँ दिया गया, कि पोस्ट ऑफिस बॉक्स में डाल दिया गया, कि बाई पोस्ट भेजा गया है?
कुछ कंफ्यूजन क्रिएट किया जा रहा है।
बिल्कुल कंफ्यूजन क्रिएट किया जा रहा है और समाजवादी पार्टी को लगातार इस षड्यंत्रों के माध्यम से कि वो हिंदू विरोधी पार्टी है, इसको साबित करने का प्रयास किया जा रहा है।
साबित तो स्वामी प्रसाद मौर्य भी कर रहे हैं। उन्होंने कहा है उस जख्म को कुरेदा है, नब्बे के दशक में जो गोलीकांड हुआ था तो उसको कहा है कि वो उस स्थिति में जायज़ था। यानी उन्होंने कहा कि जो कुछ भी हुआ था अयोध्या में वो अराजक तत्वों के लिए जायज़ था, संविधान की रक्षा के लिए।
देखिए, उस समय की परिस्थिति क्या थी मैं नहीं जानता हूँ, मैं नाइन्थ टेंथ का छात्र था और लेकिन उस समय जो भी निर्णय लिया गया होगा उस परिस्थिति और समय के हिसाब से लिया गया होगा। लेकिन आज पूरे उत्तर प्रदेश के हिंदू धर्म में जन्मे लोगों को, सनातन धर्म को मानने वाले लोगों में और भगवान राम में आस्था और विश्वास रखने वाले लोगों के मन में, पूरे प्रदेश, देश और विश्व के लोगों के मन में हर्ष और उल्लास की भावना से ओतप्रोत हैं लोग। मैं नहीं चाहता कि ऐसी कोई बयान देके उनकी भावनाओं को ठेस पहुंचाया जाए। और समाजवादी पार्टी में भी लाखों लाख कार्यकर्ता ऐसे हैं जो हिंदू धर्म को मानते हैं, जो सनातनी हैं और जो भगवान राम को मानते हैं।
कल की जो बैठक थी आप लोगों की, आप भी थे, हम भी थे वहाँ पे, राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव थे, उन्होंने कहा कि टिप्पणी नहीं करनी है धर्म के ऊपर। डिम्पल यादव जो मैनपुरी से सांसद, उन्होंने भी कहा, शिवपाल यादव ने कहा। आखिर क्या वजह है कि स्वामी प्रसाद मौर्य ओवरफ्लो होते जा रहे हैं, ना राष्ट्रीय अध्यक्ष की सुन रहे हैं, ना शिवपाल यादव की सुन रहे हैं, ना डिम्पल यादव की सुन रहे हैं, तो सुनेंगे किसकी?
देखिए, अब समय आ गया है कि नेतृत्व की बात जो ना माने उसको नोटिस दिया जाए और उस पर स्पष्टीकरण मांगा जाए और संतोषजनक जवाब ना होने की दफा में उसके खिलाफ कार्रवाई किया जाए।
विधानसभा चुनाव के वक्त समाजवादी पार्टी ज्वाइन करते ही अचानक स्वामी प्रसाद मौर्य ने राग बदल दिया, इसके पीछे कुछ स्क्रिप्ट नजर आती है। आईपी सिंह ने पिछले दिनों में एक ट्वीट किया था कि ये सब प्लांटेड है और ये एजेंट हैं।
देखिए, मैं भी इस बात को कहता हूँ कि जब वो भारतीय जनता पार्टी में कैबिनेट मंत्री थे पाँच साल तक सरकार में, सत्रहवीं विधानसभा में, तो उन्होंने कभी नहीं बोला। नेता विरोधी दल थे, जब सपा की सरकार थी तो कभी नहीं बोले, बसपा की सरकार थे वो कैबिनेट मंत्री थे, कभी नहीं बोले। आ, लेकिन भारतीय सपा का सदस्यता लेते ही उनको हिंदू धर्म धोखा लगने लगा, सनातन धर्म बेकार लगने लगा, भगवान राम अपराधी लगने लगे। ऐसा कहाँ से उनके मन में ये उत्पन्न हो गया, इसकी जांच जरूर माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को एक समिति बना के कराना चाहिए।
उनके परिवार पे क्या कहेंगे? वहाँ तो बहुत पूजा होती है, बहुत फोटो आप अभी चर्चा कर रहे हैं।
निश्चित तौर से मैं ये कहता हूँ कि उनकी बेटी भारतीय जनता पार्टी की सांसद हैं और मेरे पास कुछ फोटोज हैं कि वो केदारनाथ में दर्शन कर रही हैं, वहाँ रुद्राभिषेक कर रही हैं, वहाँ ब्रह्म भोज कर रही हैं और सनातनी धर्म के हिसाब से ब्रह्म ब्राह्मणों को भोज के बाद जो दक्षिणा देने की व्यवस्था वो दक्षिणा दे रही हैं। जो आदमी अपनी बेटी को नहीं समझा पा रहा है वो पूरे हिंदुस्तान के हिंदुओं को हिंदू धर्म धोखा बताने का काम कर रहा है। पहले अपनी बेटी को समझा ले तो और उनसे भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता से इस्तीफा दिलवाएं, फिर पूरे देश को गुमराह।
यानी समय आ गया है अब स्वामी प्रसाद मौर्य के ऊपर कार्रवाई का, अगर नहीं माने तो।
बिल्कुल करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। और नेतृत्व से बड़ा कोई नहीं है, राष्ट्रीय अध्यक्ष से बड़ा कोई नहीं है। अगर राष्ट्रीय अध्यक्ष जी की बात अगर कोई नहीं मान रहा है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
तो जाहिर है प्राण प्रतिष्ठा के पहले उत्तर प्रदेश में राजनीतिक जो सरगर्मियां हैं वो तेज हैं। एक और भारतीय जनता पार्टी है जो केंद्र और प्रदेश सरकार के कामों के दम पर अयोध्या को पूरी तरीके से राममय बनाने का प्रयास कर रही है। दूसरी ओर समाजवादी पार्टी में राकेश प्रताप सिंह जैसे नेता हैं जो समाजवादी पार्टी को पूरी तरीके से राम भक्त बता रहे हैं, लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य स्वामी समाजवादी पार्टी के लिए मुश्किलें भी खड़ी कर रहे हैं। तो अब देखने वाली बात होगी कि राकेश प्रताप सिंह के बयानों पर क्या अखिलेश यादव अमल करते हैं, क्या स्वामी प्रसाद मौर्य पर कार्रवाई होती है। लेकिन स्वामी प्रसाद मौर्य का विरोध उन्हीं की पार्टी में बड़े नेताओं ने शुरू कर दिया है। लखनऊ से सहयोगी आयुष के साथ अभिषेक शर्मा, the leader Hindi.